Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप ए से लेकर जेड तक सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम मोरपेन लेबोरेटरीज कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी की शेयर प्राइस ऑलमोस्ट तीस रुपये है। आज के दिन चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिली। पिछले पाँच दिन में चार परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए, एक महीनों में दस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले छः महीनों में छब्बीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पिछले एक साल में चालीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पाँच साल में सत्तावन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न की बात करें तो ऑलमोस्ट सत्तर परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए। इस stock में कंटिन्यूस गिरावट हमें देखने को मिली और ये stock दो हज़ार सोलह में, दो हज़ार सत्रह में भी काफ़ी ज़्यादा गिरा है और यहाँ पे बात करें दो हज़ार इक्कीस में भी इस stock में कंटिन्यूस गिरावट देखने को भी मिल रही है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसा कि यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो नाम से ही हमें पता लग रहा है ये जो कंपनी है फार्मा सेक्टर की कंपनी है और यहाँ पे एपीएस सेगमेंट से 58% का रेवेन्यू आता है। मार्केट कैपिटलाइजेशन 1526 करोड़ का है, stock का लो तेईस रुपये, stock का ही साठ रुपये। यहाँ बात करें पी की सत्ताईस पॉइंट छः है, बुक वैल्यू चौदह रुपये, डिविडेंड यील्ड जीरो जीरो, कंपनी कोई भी डिविडेंड नहीं दे रही है। इंट्रिंसिक वैल्यू छत्तीस रुपये, पी की बात करें छब्बीस पॉइंट सात है, प्रमोटर होल्डिंग अड़तीस परसेंट है और हाल में ही कंपनी के प्रमोटर्स ने ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट के स्टेक्स यहाँ पे बाइंग किए हैं। डेप्ट की बात करें तो ये कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, बाईस करोड़ का ही डेप्ट देखने को मिला है। F I S holding one point one five percent की है और एफ आई एस ने भी पॉइंट टू जीरो परसेंट के स्टेक्स बाइंग किए। D I S holding three point nine eight percent है, जिसमें से पॉइंट वन जीरो परसेंट के स्टेक्स सेल किए हैं। यहाँ बात करें कंपनी के quarter on quarter basis result की तो आप देख सकते हो कंपनी को इस क्वार्टर में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है, छः करोड़ से सोलह करोड़ का। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस यहाँ पे प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिली है, एक सौ दो करोड़ से पचपन करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला। बैलेंस शीट में कंपनी के रिजर्व्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिले, चार सौ सत्तावन करोड़ से छह सौ पैंतीस करोड़। इसी के साथ साथ थोड़ा डेप्ट भी बढ़ते हुए देखने को मिला है, उन्नीस करोड़ से तेईस करोड़ का। यहाँ बात करें कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास अड़तीस परसेंट के स्टेक्स है, एफ आई एस के पास one point one five percent के स्टेक्स है, डी I S के पास ऑलमोस्ट फोर परसेंट के स्टेक्स है और पब्लिक होल्डिंग 56% हमें देखने को मिल रही है। और यहाँ बात करें बी एस सी पर तो आप देख सकते हो कंपनी ने 2014 में ई वोटिंग लेकर आई थी, 2001 में 20 पैसे का डिविडेंड दिया और 2001 में 50 पैसे का डिविडेंड दिया। उसके बाद कोई भी डिविडेंड नहीं दिया है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? जी दोस्तों, अगर आप इतना बड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो आप इस कंपनी के शेयर्स को लॉन्ग टर्म के लिए बाई कर सकते हो, क्योंकि इस stock में कंटिन्यूस गिरावट एंड कंटिन्यूस तेज़ी देखने को मिलती है, तो काफ़ी ज़्यादा वोलेटिलिटीज़ इस stock में है। अगर आप ये वोलेटिलिटीज़ झेल सकते हो तो ही stock में एंटर कीजिए, आप अदरवाइज इसे अवॉइड कीजिए। अगर आप चाहो तो थोड़ा सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। थैंक यू दोस्तों।